Hello everyone, welcome to IndiaBuddy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल india buddy में। स्टूडेंट्स, महाराष्ट्र के स्टूडेंट मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे थे कि मैं वर्षा मैडम से भी डायरेक्टली ईमेल करके बात करूं, तो इसलिए मैंने उनकी बात सुनते हुए स्टूडेंट का पॉइंट, मैंने हमेशा कहा है कि मैं स्टूडेंट का पॉइंट रखूंगा। एंड जो खबरें आ रही थी कि आने वाले वीक में बहुत बड़े-बड़े अपडेट्स हो सकते हैं, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना उसके पहले हम वर्षा मैडम को वो इन्फॉर्मेशन दे दें कि जो स्टूडेंट्स सोच रहे हैं। तो अगर आप देखेंगे, मैंने वर्षा मैडम को अभी-अभी ईमेल किया है, आपको यकीन दिलाने के लिए मैं उस ईमेल एड्रेस पे भी चला जाता हूँ। आप देख रहे हैं Gaikwad dot Varsha three at the rate Gmail dot com. अब आप में से बहुत लोग पूछेंगे कि सर ये ईमेल एड्रेस आपको कहाँ मिला। सो अगर आप देखोगे गवर्नमेंट की काफ़ी साइट्स होती है जिसमें आप देख सकते हो कि लोक, लोकतंत्र का साइट है ये, एंड यहाँ पे ईमेल एड्रेस एंड बाकी सारे डिटेल्स दिए गए हैं। सो मैंने इसमें लिखा क्या, मैंने उनको लिखा है respected Varsha ma'am, I would like to inform you that since the COVID cases in Maharashtra are increasing, so conduction of the board exam SSC and HSC efficiently and with no harm for anyone's health is one of the challenges which our education department is facing. I would like to suggest one way in which we can efficiently conduct the board exam. मतलब मैंने यहाँ पे प्रमोट के बारे में बताया, लेकिन प्रमोट को भी एक अलग तरीके से मैंने इसमें बताया। जैसा मैंने इस चीज़ को आपको पहले भी बताया था, मैंने जो सेक्रेटरीज को भी भेजे थे वही चीज़ मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ, लेकिन ये मैंने डायरेक्ट वर्षा मैडम को भेज दिया है। अब मैंने उनको लिखा we can provide some assignment instead of written exam for tenth and twelfth students, same as what we are doing for practical and internals, but we can make sure this assignments are corrected by the extern by external teachers, which also include oral exam related to assignment and, and help to validate if assignment is done by the candidate or not. क्यों ओरल एग्जाम इसलिए, अब यहाँ पे कुछ लोग पूछेंगे सर ओरल एग्जाम कैसे, ओरल एग्जाम ऑनलाइन भी हो सकती है या offline, depending on the region to region के ऊपर होगा। So this will help to provide the varied marks on their performance. Conduction of the oral exam as well as submission of the assignment can be online or offline depending on region to region. So जो रूरल एरिया के स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हो रही थी कि वो कह रहे थे कि हमारे पास उतना नेट नहीं, तो आप अपने स्कूल में भी जाके उसको सबमिट कर सकते हैं, डिपेंड जैसे आपको ऑफलाइन के एग्जाम्स के भी थे। तो मैंने लिखा है it's my humble request if you can have a look for this method and, uh, as this will save a lot of time and exposure and finally the percentage can be calculated. ठीक है, यहाँ पे परसेंटेज भी मिल जाएगा। मैंने उनको मैंने एक चीज और लिखा, I would request ma'am students are highly tensed mental status, so are in highly tense mental status, so can you please provide students update on exam as early as possible. I leave rest for your and department wise decision. Thanks and regard, IndiaBuddy YouTube team. So students, मैंने यही चीज लिखा है, मैंने उनसे बात की, मतलब ये इनडायरेक्ट एक प्रमोशन का तरीका है कि बच्चों को प्रमोट कर दिया जाए, लेकिन प्रमोशन में प्रॉब्लम क्या होता था, कि उनके मार्क्स के लिए होता था कि मार्क्स कैसे, लेकिन अगर असाइनमेंट है, थोड़ी बहुत पढ़ाई की है बच्चे ने, तो उसमें मार्क्स आपको मिल जाएंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो स्टूडेंट्स आप मुझे कमेंट करके बताइए कि ये जो मैंने तरीका वर्षा मैडम जी को लिख के दिया है ये करेक्ट लगा आपको, ये मेथड क्या सही लग रहा है कि इस तरीके से ये एग्जाम में होना चाहिए, और अगर आपको कुछ चेंजेस चाहिए तो आप डेफिनेटली मुझे कमेंट करिए। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ है स्टूडेंट्स, प्लीज़ इसको शेयर कीजिए, क्योंकि देखिए जब हम ऐसे मेथड शेयर करते हैं, इसके पहले भी मैंने बहुत बार किया था, तो वो अगर आप देखोगे ट्विटर और इस पर बहुत ज़्यादा पेरेंट्स ने उस चीज़ों को बात किया, तो जो खासकर ये स्टेटमेंट जो हमारे जो रूरल एरिया के स्टूडेंट्स हैं उनको लगता है कि एग्जाम पोस्टपोन या प्रमोट करने के लिए सिर्फ अर्बन एरिया के स्टूडेंट्स को फायदा होगा, हमको घाटा होगा नहीं, तो उनको आप समझाइए कि आपका पेपर में भी कुछ इफेक्ट नहीं होगा, ऑफलाइन एग्जाम्स होंगी। ऑफलाइन एग्जाम्स मतलब ऑफलाइन सबमिशन ऑफ असाइनमेंट होगा ना, ओरल होगा, तो वहां पे नेटवर्क या कोई बहुत स्ट्रांग आपके पास मोबाइल होनी चाहिए या आपके पास बहुत अच्छे लैपटॉप्स होने चाहिए, ये सब चीज़ की जरूरत नहीं है। आप कोई भी तरीके से कर सकते हो, ऑफलाइन ऑनलाइन डिपेंडिंग ऑन जहाँ पे केसेस कम रहेंगे वहाँ पे शायद स्कूल में भी बुला के कर लिया जाएगा, जैसे आपके प्रैक्टिकल एग्जाम्स होते हैं एक एक्सटर्नल आएंगे उसमें कर सकते हैं, और जहाँ पे नहीं पॉसिबल वहाँ पे जूम या गूगल मीट किसी भी तरीके से जिस पे आप वीडियो कॉल करके आप बच्चे से बात कर सकते हैं, तो वहाँ पे सारे अपडेट्स मिल जाएंगे। एंड इसके बेस पे आपके सारे इन्फॉर्मेशन एंड मार्क्स जनरेट किए जा सकते हैं। एंड अगर इसके बाद भी एक अल्टरनेटिव ऑप्शन है कि अगर इतने मार्क्स मिलने के बाद भी कोई स्टूडेंट खुश नहीं है तो जब कोविड केसेस ठीक हो जाएंगे तो आप ऑफलाइन एग्जाम दे सकते हैं। जैसे सीबीएसई ने भी इस चीज को बोला तो वो भी एक चीज है। तो वर्षा मैडम ने पहले ही बोला था कि हम सीबीएसई के पैटर्न को स्टडी कर रहे हैं, तो इसलिए मैंने उसमें एक ऐड कर दिया कि सीबीएसई ने भी कहा है कि टेंथ के बच्चे को जब प्रमोट किया जाएगा तो उसमें इंटरनल असाइनमेंट ढूंढा जाएगा। तो वही मैंने चीज कहा कि टेंथ और ट्वेल्थ को दोनों को कर दिया जाए ताकि एंट्रेंस एग्जाम के ऊपर भी फोकस किया जाए स्टूडेंट्स को, और वो बहुत अच्छे से अपने मेंटल स्टेटस को भी फॉलो कर सकते हैं। बहुत जगह पे कोविड केसेस बढ़ रहे हैं, ऐसे प्रेडिक्शंस भी हो रहे हैं कि आगे और भी बढ़ सकते हैं, तो वो सारी चीजें क्यों मेंटल स्ट्रेस बच्चे को रहे, उससे अच्छा ये कि ये सोल्यूशन है जो बहुत अच्छे से, तो इसमें टीचर, पेरेंट्स, स्टाफ सबकी लाइफ को जो खतरा है वो बच सकता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज मैंने इसको बोला है। एंड प्लीज स्टूडेंट इसको आप शेयर कीजिए, क्योंकि जितना ये शेयर होगा तो फिर उतनी ही बातें, ये सारी चीजें सोशल मीडिया से और उस पर भी बातें बनती है, तो जिसके कारण ये होगा क्या कि ये जल्दी से हमारे जो अथॉरिटीज है उनके पास पहुंच जाएगी। So thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद।